दोस्तों मैं हूँ आपके साथ सामा और आप देख रहे हैं Nation 360 क्या सुप्रिम कोट एडी के अधिकारों को छीनेगा? क्या सुप्रिम कोट अपने ही फैसले को बदलने वाला है? इन सभी सवालों के जवाब अब हर किसी को चाहिए क्योंकि पहले महराष्ट, फिर उसके बाद दिली और विहार इन सभी से जो गोल-गोल चकर E.D. और C.B.I. का चल रहा है ऐसे में हर कोई ये जानना चाहता है कि क्या वाकई E.D. और C.B.I. को जितने अधिकार मिल गए है क्या वो सुप्रिम कोट से जादा अधिकार है या फिर वो सारे अधिकार जो दिये गए हैं उसका इस्तमाल गलत तरीके से हुरा है ये कुछ ऐसे चुनिंदा सवाल है जो आप सब के जहन में भी जरूर उठ रहोंगे दरसन सुप्रिम कोट में चीफ जस्टिस की बेंच क्या मनी लॉंडरिंग कानून में जाच अधिकार देने के अपने ही फैसले को पलटेगा ये सबसे महत्वपूर सवाल है PMLA केस में सुनवाई करते हुए जस्टिस रिटायर्ड खान विलकर की बेंच ने 27 जुलाई को दिये गए फैसले से ED और अन्य जाच इजनसियों को आसाधारण अधिकार मिल गए थे यानि अभी आपको याद होगा कुछ दिन पहले ही जस तरीके से सुप्रिम कोट ने ED की जो है शक्तियों पर इसको लेकर जो सुनवाई की थी उसके बाद आश्वस्त हो गया था ED की कैसे अब उनको जो है आगे के जो टारगेट है उनको पूरा करना है लेकिन कार्ती चिदंबरम ने इस मामले को सुप्रिम कोट में चुनौती दे है चीफ जस्टिस एनवी रमना रिटार्ड होने से पहले इस मामले में महतवपूर आदेश दे सकते हैं आपको बता दी उनकी बेंच में जस्टिस दिरेश माहेश्वरी और सीटी रवी कुमार भी शामिल है इनके सुनवाई बुद्वार को हुई है जस्टिस खान विलकर की बेंच नी मनी लॉंडरिंग रोग थाम अधिनियम 2002 में प्रवरतन निदेशाले को दी गई गिरफतारी कुर्की और तलाशी के साथ जबती की शक्ती को बरकरार रखा था इसमें एडी को तमाम तरह की सक्ती करने की चूट भी दी गई थी और हाली में चीफ जस्टिस रमना की अगुआई वाली बेंच ने उस फैसले को यानि 27 जुलाई वाले फैसले के बारे में चिंता व्यक्त की थी क्योंकि ये एडी को आसाधारर परिस्टियों में मुकदमे से पहले संपती पर कबजा करने की अनुमती देता है चीफ जस्टिस ने कहा था कि उक्त निर्डे को पढ़ने के बाद हमारी राय है कि उपरोक्त प्रावधान को एक उपियुक्त मामले में और अधिक वस्तार की आवशकता है जसके बिना मनमाने धंग से इसके इस्तमाल की गुंजाईश बची हुई है जस्टिस एम खान विलकर दिनेश माहेशवरी और सिटी रवी कुमार की पीछ ने 27 जुलाई की अपने फैसले में प्यमले के प्रावधानों की समवधानिक व्याधिता को बरकरा रखा था इसे आद्वित्तिय और विशेस कानून कहा गया था और ED की जाच गिरफतारी की शक्तियों को रेखांके भी किया गया था कई राजनीतिक दलों ने ED को मनमानी पावर देने पर आपरती जताई थी प्रावधानों की व्याधिता और व्याधिया को चुनौती देने वाली 241 याजिकाओ पर पिछला फैसला आया था आपको बतादे खान विलकर ने रिटार्ड होने से महज एक दिन पहले ये फैसला दिया था 545 पेज की फैसले के विभन प्रावधानों पर एतराज उठा था कई आलोजिकों ने तरक दिया था कि इस फैसले ने ED को बेलगाम शक्तियां दे दी है अब देखना ये होगा कि जस्टेस रमणा की बेंच अब उस फैसले को पलटती है या उसमें कुछ बदलाव करती है या फिर पूरी तरह निरस्त कर देती है दरसल आपको याद होगा कि अभी हाल ही में प्रिवेंशन ओफ मनी लॉंडरिंग आक्ट यानि PMLA के तहट प्रवर्तर निदेशाले यानि ED द्वारा की गई गिरफ्तारी जबती और जाच की प्रकरिया को चुनोती देने वाली याचिकाओं पर सुप्रीम कोट ने अपना फैसला सुना दिया सुप्रीम कोट के जस्टेस एमेन खान विलकर की तीन सदस्य बेंच ने मामली को बड़ी बेंच को ट्रांसफर करने का फैसला किया तीन सदस्य बेंच ने कहा कि हमारे हिसाब से निश्ट कर्स हैं कि ये मामला बड़ी पीट को भेजा जा पीएम मेले के तहट होई कारवाई की वैधिता खोलेकर पूर्व केंद्री मंत्री पी चिदंबरम के बेटे कार्ती चिदंबरम और महाराश्ट्र सरकार की पूर्व मंत्री अनिल देशमुक की आचिकाओं समेत कोट में 242 सी आचिकाओं दायर हुई थी जिस पर कोट ने कई सुनवाईयों के बाद अपना फैस्टा सुनाया सुप्रिम कोट ने याचिकाओं में कई धाराओं पर उठाये गए सवालों को खारिज कर दिया था और कई धाराओं को वैध हिठहरा दिया कोट ने केंदर सरकार द्वारा 2018 में किये गए संशोधन को भी सही माना था कोट ने ये कहा था कि आये तलाशी और जबती गिरफतारी की शक्ती संपतियों की कुर्की और जुड़वा जमानत शर्तों की विस्तरत परिभाशा के संबन में PMLA की कड़े प्रावधान सही है कोट ने कहा था कि सभी मामलों में ECIR की कौपी देना जरूरी नहीं है सुप्रीम कोट का ये भी मानना है कि गिरफतारी की अधार के बारे में एक आरोपी को सूचित करने पर्यापत है ट्रायल कोट इस पर पहलू पर और फैसलाद दे सकता है वहीं कोट ने आगे इस मामले में कहा था कि PMLA Act 2002 के तहत ED अधिकारी पुलस अधिकारी नहीं है ECIR की तुलना FIR से नहीं की जा सकती है क्योंकि ECIR एक आंतरिक दस्तावेज है ECIR की आपूरती Bentry नहीं है और गरफतारी के वक्त सिर्फ कारणों का खुलासा करना ही पर्यापत है इनके अलावा सूप्रीम कोट ने P.M.LA के तहत गरफतारी के ED के अधिकार को भी बरकरार रखा सूप्रीम कोट ने कहा कि गरफतारी के प्रकरिया मनमानी नहीं है सुप्रीम कोट के जस्टिस एम खान विलकर जस्टिस दिनेश माहिश्वरी और सिटी रवी कुमार की बेंच ने ये फैसला दिया था याचिकाओं में पेमले के तहट अपराद की आई की तलाशवी गिरफतारी कुमदादी याचिका में कहा गया था कि ऐसे प्रावधान मौनिक अधिकारों का हनन करते हैं याचिका में कड़ी जमानत शर्तों गरफतारी की वज़ा ना बताना ECIR कॉपी दिये मिना शक्स की गरफतारी, मनी लॉंडरिंग की व्यापक परिभाशा और अपराद की आये के साथ जाच के दौरान आरोपी द्वारा दिये गए बयान ट्रायल में बतोर सबूत मानने जैसे कई पहलूँ पर कालून की आलोशना की गए थी दूसरी और केंदर ने सुप्रिम कोट में प्रावधानों का बचाव किया था केंदर सरकार ने सुप्रिम कोट को बताया कि विजयमालिया नीरोमोदी और मेहुल चौक्सी के 18,000 करोड रुपे बैंकों को लोटा दिये गए है याचिका करताओं ने तरक ये भी दिया था कि जाच एजनसिया प्रभावी रूप से पुलिस शक्तियों का अस्तमाल करती है इसलिए उन्हें जाच करते वक्त CRPC का पालन करने के लिए बात धे होना चाहिए चूकि ED एक पुलिस एजनसिय नहीं है इसलिए जाच के दौरान आरोपी दौरा ED को दिये गए बयानों का स्तमाल आरोपी के खलाफ न्याई कारवाई में किया जा सकता है जो आरोपी के कानूनी अधिकारों के खलाफ है याचिका करताओं ने ये भी तर्क दिया कि कैसे जांच शुरू करने गवाहों या अरोपियों को पुश्टाश के लिए बुलाने बयान दर्श करने संपती की कुर्की की प्रकरिया सुतंतरता के मौलिक अधिकारों का उलंगन करती है हलांकि मनी लॉंडरिंग के लिए अधिक्तम साथ साल की सजा है लेकिन कानून के तहर जमानत हासिल करना बहुत ही जादा मुश्किल है अब जिस तरीके से बिहार में ED का प्रकोप चल रहा है ED और CBI दोनों बिहार में अपनी दिल्चस्पी काफी जादा दिखा रही है ऐसे में सुप्रिम कोट में जहें ये पूरा मामला एक बार फिर से सुनवाई के लिए पहुच चुका है वहाँ पर सुनवाईयां भी चल रही है लेकिन क्या सबसे बड़ा ये सवाल है जिसका जवाब सुप्रिम कोट के फैसले के बाद आने वाला है कि सुप्रिम कोट अपने ही फैसले को पलटने के लिए पूरी तरीके से तयार है और अभी तक जितनी भी कारवाईयां ED और CBI के द्वारा की गई है क्या सुप्रीम कोट का फैसला आने के बाद उन सभी कारवाईयों को निरस्त किया जाएगा उन सभी को रद्द किया जाएगा और जो भी धाराएं जिन लोगों पर लगाई गई है जिनकी संपतियों को जब्त किया गया है कुरकी की गई है उन सभी को वो सारी चीजे वापस मिलेंगी क्योंकि ED की कारवाई पर ही सीधा सीधा यहाँ पर सवालिया निशान है और एक के द्वारा नहीं सभी के सभी जितनी भी विपक्षी पार्टियां हैं वो इस चीज को बिल्कुल गलत बता रही हैं और बता रही हैं कि ये पूरी तरीके से मनमानी कारवाई है बिहार में विधान सभा में भी आज यहीं देखने को मिला जहां पर तेजस्वी यादों ने साफ तोर पर कह दिया जो डरता है उसे डराया जाता है और जो नहीं डरता है उसको जो है खरीद लिया जाता है डराय कैसे जाता है E.D. और C.B.I. की जो ये दो चीज़ें हैं इनको दिखा करके अगर ऐसा नहीं होता है तो ने खरेद लिया जाता है लेकिन बिहार में ये मुम्किन नहीं हो पाया इसलिए B.J.P. यानि सत्ता धारी पाथी पूरी तरीके से बॉक लाई हुई है लेकिन सबसे जादा दिलचस्प देखना ये होगा कि सुप्रिम कोर्ट का जो फैसला है वो क्या सुप्रिम कोर्ट दुबारा से पलटने वाला है इस पूरी रिपोर्ट को लेकर आपकी राई क्या है कमेंट सेक्षन में जरूर बताएगा बाकी रिपोर्ट अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कमेंट करना बिलकुल ना भूले बाकी नेशन 362 के साथ बने रहिए मिलते हैं अगले वीडियो में जय है